दूसरी विधी है यहाँ पर कोलबे की वैद्दूत अब घटन विधी इस विधी को भी हमने कक्षा 11 में पढ़ा हुआ है तो यहाँ पर हम लेंगे कि फिर से जो कार्बाक्सलिक अमनके सोडियम साल्ट का जली विलियन हम इसमें लेते हैं आप जानते हैं जब हम यहाँ पर व दूसरे इलेक्ट्रोड का संबंध हम बैटरी के धन धुरू से करेंगे जो की एनोड कहलाएगा दूसरे इलेक्ट्रोड का संबंध हम बैटरी के रण धुरू से करेंगे जो की कैथोड कहलाएगा और हम जानते हैं कि जो एनोड होगा उस पर ऑक्सिडेशन की क्रिया होगी जबकि cathode पर reduction की क्रिया होगी अब यहाँ पर हम देखें कि जो हमारा solution बना है उसमें 4 आयन है एक तो है यहाँ पर CS3 COO- यहने की carboxylate आयन दूसरा इससे अलग हुआ है sodium आयन Na+, इसी तरह से जल के वियोजन से हमें मिल रहा है एक H+, तथा दूसरा है OH- आयन अब यहाँ पर हम देखें कि जो anode है positive charge है और हमारे पास यहाँ पर carboxylate आयन तथा hydroxyl आयन दोनों पर negative charge है और जो anode है उस पर oxidation की क्रिया होगी तो यहाँ पर हम देखें दोनों के compare में जो carboxylate आयन होगा उसका oxidation potential जादा है यानि कि उसका reduction potential कम है इसलिए जो carboxylate आयन है इसका oxidation होगा और oxidation का मतलब होता है electrone का निसकाशन तो यहाँ पर अब देखें कि जो यहाँ पर carboxylate आयन होगा और यहाँ पर हम बता दें कि इसमें हम दो carboxylate जो salt होगा यहाँ पर कॉर्बाक्सले कमल का sodium salt होगा उसके 2 unit का यहाँ पर उप्योग होता है तो यहाँ पर हम ले कि जो कॉर्बाक्सलेट आयन है इसमें से जो इसके पास जो oxygen है उस पर क्योंकि इस पर minus charge है वैसे भी oxygen पर 2 lone pair तो होते ही है यहाँ पर minus charge है तो इसके पास 3 lone pair है यानि कि 6 electron है अब प्रते कॉर्बाक्सलेट आयन एक electron क्योंकि यहाँ पर oxidation हो रहा है इसलिए एक electron का यह निसकाशन करेगा और इस तरह से 2 कॉर्बाक्सलेट आयन से 2 electron यहाँ पर निसकाशित होंगे और इस तरह से जो अब species हमारे पास बचेगी वहाँ पर होगा R, C, double bond O और O और जिस oxygen के पास अब यहाँ पर सिर्फ 5 electron है क्योंकि प्रतेक ने एक-एक electron का निसकाशन कर दिया है तो इस तरह से अब यह जो सरचना बन रही है बड़ी अस्थाई सरचना होगी और चुकि यहाँ पर कार्बन है तो कार्बन को electron चाहिए और इसलिए क्योंकि उसे कार्बन oxygen के बीच यहाँ पर बंध का निर्मान करना है इसकी वज़ासे अब कार्बन जो अलकिल समू होगा यानि की कार्बन कार्बन के बंध को यहाँ पर तोड़ना होगा और यहाँ पर यह जब बंध तूटेगा तो दोनों ही जो कार्बोक्सलेट आयन वाला कार्बन है वो तथा जो अलकिल समू हो वाला कार्बन है वो दोनों ही एक एक electron लेकर यहाँ पर अलग हो जाएंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमें जो free radical प्राप्त होगा तो यहाँ पर दो free radical मिलेंगे साथ ही साथ यहाँ पर अब जैसे ही कार्बन को एक single electron मिलेगा वो oxygen के पास उपस्तित जो single electron है उसके साथ मिलकर यहाँ पर carbon oxygen के बीच द्विबंध का निर्मान कर लेगा और इस तरह से यहाँ पर हम देखें कि यह जो carbon dioxide है वह प्रिथक हो जाएगी साथ ही साथ हमें दो methyl मूलक यहाँ पर free radical प्राप्त होंगे और हम जानते हैं कि दोनों free radical है दोनों के पास एक-एक single electron है तो दोनों आपस में मिलकर बंध बना लेंगे और इस तरह से हमें CS3 single bond CS3 यहने कि ethane प्राप्त होगा तो इस सरचना में हम देख रहे हैं कि जो कोलबे का वैद्दूत अभगटन है उस सरचना में हम देख रहे हैं कि anode पर हमें एक अधिक संख्या वाले जितना carbon हमने लिया है जो अलकाइल समू में उपस्तित था उससे एक अधिक carbon वाले हमें अलक से पॉजिटिव आयन ने प्लस और ओएच माइनस तो यहाँ पर जो सोडियम आयन है उसके कंप्यार में hydrogen आयन hydrogen H प्लस आयन का जो रिडक्शन पोटेंशल है वो ज्यादा होता है इसलिए इसका ही रिडक्शन होगा यह कैथोड पर जाकर जो कार्बोक्सलेट आयन के द्वा पर जो अंत में जो हमारा solution है विलियन है वहाँ पर हमारे पास बचा होगा sodium आयन ने प्लस तथा हैड्रोक्सिल आयन ओएच माइनस अब दोनों मिलकर यहाँ पर sodium hydroxide का निर्मान करेंगे तो इस तरह से हम देखें कि वी कॉर्बॉक्सलेशन की क्रिया जो की कोल्बे के वैद कर एलकेन प्राप्त होते हैं तो इस विधी के द्वारा हम कार्बॉक्सलिक अमलों से हाड्रोकार्बन भी प्राप्त कर सकते हैं अब हम कार्बॉक्सलिक अमलों की चौथे प्रकार की अभिक्रियाओं को जानेगी यहने कि उन अभिक्रियाओं को जिन में कार्बॉक्सलिक स समूं होते हैं उनमें प्रतिस्थापन अभिक्रिया होती है तो इन अभिक्रियाओं में सबसे महत्पूर्ण अभिक्रिया है जिसे हम नेमिंग अभिक्रिया के रूप में जानते हैं और यह है हेल वोलाड जेलिंस की रियक्षन जिसे हम शॉर्ट में एच्वी जड रियक्षन कहते हैं इस रियक्षन के द्वारा हमें बहुत ही महत्तपून कंपाउंड यानि की एलफा हेलो कर्बोग्दिलिक अमलव प्राप्त होते हैं इस अभीक्रिया में जब हम यह हम कहें कि यह अभीक्रिया वास्तों में हैलोगीनिशन की अभीक्रिया है लेकिन यहां पर जो हैलोगीनिशन होता है वो जो एलकिल सम्मू है उसमें होता है तो यहां पर हम देखें जब हम कोई भी कार्बोक्सली कम लेंगी जैसे कि यहां पर ह हम ईतनोइट एसीड ले रहे हैं जब इसकी करियां हम लाल फास्फॉरस की उपस्थती में क्लोरीन या ब्रोमीन से करवाते हैं तो ऐसे स्ती में हमें अल्फा हैलो के स्मैक अल्फभात होते हैं जैसिकि यदि हम यहाँ पर यसकी क्रियां जब हम लाल फॉस्फोरस की उपस्तती में क्लोरीन से कराएंगे तो यहाँ पर जो अल्फा हड्रोजन उपस्तित हैं यहाँ पर हमें विलेगा यहाँ पर जो प्रतिस्थापित हो रहा है जो हड्रोजन वो अल्फा हड्रोजन किसे कहते हैं हम जानते हैं कि किसी भी क्रियात्मक समू से जुड़ा हुआ जो पहला कार्बन होता है उसे हम ऐल्फा कार्बन कहते हैं और अल्फा कार्बन से जुड़े हुए जो हाड्रोजन होते हैं वो अल्फा हाड्रोजन कहलाते हैं यानि कि ये अभीक्रिया उन्हीं कार्बाग्जिलिक अमलों में होगी जिनमें की अल्फा हाइड्रोजन उपस्थित होंगे और जिसके फल सरूप हमें अल्फा हैलो कार्बाग्जिलिक अमल प्राप्त होंगे और इस अभीक्रिया को हम कहते हैं हेल वोलाड जलिन्स्की रियक्षन जिसे हम HV Z reaction कहते हैं ये काफी महत्पुण अभीक्रिया है आइए अब हम इसकी क्रिया विधी समझते हैं इसके क्रिया विधी में हम देखेंगे कि यहांपर हमने लिया है एक alpha hydrogen yucत carboxylic acid अब यहाँ पर जब हम इसकी क्रिया लाल फास्फोरस की उपस्तती में क्लोरीन से कराते हैं तो हम पहले ही बता दें कि यहाँ पर जो लाल फास्फोरस है वो क्लोरीन के साथ मिलकर यहाँ पर PCL3 का निर्मान करता है और हम जानते हैं कि जो PCL3 है जब हमने इसकी अभिक्रिया कॉर्बाक्सलिक अमल से कराई थी तो यहाँ पर कॉर्बाक्सलिक अमल का जो हैड्रोक्सल समू है वो हैलोजन समू के द्वारा रिप्लेस होता है तो यहाँ पर हम देखें कि यह जो कार्बाक्स्लिक समू है उसका OH समू जब हम यहाँ पर PCL3 से कराएंगे तो यह CL समू के द्वारा रिप्लेस हो जाएगा और इस तरह से हमें जो सरचना मिलेगी वो होगी और CH2C double bond OCl अब हम यहाँ पर जानते हैं कि यह जो ऑक्सीजन है वो ज्यादा इलेक्ट्रो नेगेटिव है इसलिए यह कार्बन ऑक्सीजन के इलेक्ट्रान चोड़े को अपनी और खीचएगा जिससे इस पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज साथी साथ यहाँ पर अब चुकिए नेगेटिव चार्ज है इसलिए यहाँ पर जो जो एल्फा हड्रोजन है हम जानते हैं कि जो एल्फा हड्रोजन होते हैं वो काफी अमली प्रकृतिके होते हैं और बहुत ही आसानी से H प्लस के रूप में निसकाशित हो सकते हैं तो यहाँ पर अब कार्बन से जुड़े वे जो दो हाड्रोजन है उसमें से एक हाड्रोजन अपने इलेक्ट्रान जोड़े कार्बन और हाड्रोजन का जो इलेक्ट्रान जोड़ा है उसे यहाँ पर दे कर दे देगा जिससे और H प्लस के रूप में बाहर निकलेगा साथी साथ चुकि यहां पर electron जोड़ा आया है तो यहां पर carbon और carbon के बीच अब यहां पर द्वीबंद का निर्मान हो जाएगा साथी साथ यहां पर जो H plus है वह बाहर निश्कासित होगा लेकिन हम जानते हैं कि जो S plus निश्कासित हो रहा है उपर oxygen के उपर negative charge है इसलिए यह जो hydrogen है वो उस oxygen के साथ जुड़ जाएगा और इस तरह से हमें जो यहाँ पर नहीं सरचना मिलेगी उसमें हो जाएगा R, साथ इसाथ CH, double bond C, OH और carbon से ही जुड़ा होगा एक CL समूद तो इस तरह से अब यहाँ पर हमने लिया है जो हमारा region है chlorine वो यहाँ पर आएगा अब chlorine में चुकि यहाँ पर यह एक species है जिसकी वज़ा से chlorine में भी dipole induced हो जाएगा जिससे एक पर positive charge होगा दूसरे पर negative charge होगा तो अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो CL- है यह CL- oxygen से जुड़े हुए hydrogen को यहाँ से अपने साथ HCL के रूप में निश्कासित कर लेगा और साथ ही साथ अब चुकि यहाँ से proton बाहर निकला है तो जो electron जोड़ा है वह oxygen के ऊपर आ जाएगा और इस तरह से oxygen और carbon के बीच अब द्वी बंध का निर्मान हो जाएगा साथ ही साथ यहाँ पर जो दूसरा क्लोरीन है वो दूसरा क्लोरीन जो की CL- प्लस के रूप में निश्कासित हो रहा है वो यहाँ पर carbon से जाकर जुड़ जाएगा और इस तरह से यहाँ पर हमें नहीं सरचना मिलेगी वो होगी R-CHCL साथ ही साथ यहाँ पर C-Double-Bond-O-C-L साथ यह बैकबॉर्णिंग करेगा और इस स्तती में कार्बन से जुड़ा हुआ जो अब एक C-L समू है वह अपने इलेक्प्रांच जोड़े लेकर C-L माइनस के रूप में यहाँ से निश्कासित हो जाएगा तो इस तरह से हमें जो सरचना प्राप्त होगी अब चुकि ऑ प्राद होगा C-L borne O और यहां पर चुकी अब क्लोरीन अपने इलेक्प्रांच जोड़े लेकर नस्काशित हो गया है इसलिए अब इस कार्बन पर आ जाएगा पाॉजटीव चार्ज है और इसे इलेक्प्रांच की आवश्यक्ता है अता इसके इसे इलेक्प्रांच देने कारभन के साथ जुड़ जाएगा और जैसे ही कारभन यहां पर आकसीजन कारभन से जुड़ेगा आकसीजन के उपर आजाएगा पॉजटिव चार्ज और इसलिए अब यह ऑकसीजन हड्रोजन के बीच के इलफ्रान goose को लेगा और यहां से प्रोटॉन को निस्काशित कर देगा तो इस तरह से हमें जो नई स्पीसीज मिलेगी वो होगी आर तरह से जो नहीं सरचना हमें प्राप्त हो रही है उसमें हम देख रहे हैं कि जो अलफा पोजीशन है यहनि की अलफा पोजीशन पर एक लोरो आ चुका है एक कार्बन से double bond O जुड़ा हुआ है तथा कार्बन से ही OH समुव जुड़ा हुआ है अब जैसे ही यहाँ पर प्रोटॉन बाहर निश्कासित होगा हमें जो हमारा final product है यानि कि alpha-chloro-carboxylic acid प्राप्त हो जाएगा तो इस विधी के द्वारा जैसे हम कहते हैं HVX reaction हेल वोलोड जैलेंस की reaction इस अभिकरिया के द्वारा हम कार्बोग्जलिक अमलों से alpha-hello-carboxylic अमलों प्राप्त कर सकते हैं अब इसी प्रकार का प्रतिस्थापन हम देखेंगे रिंग में होनेस होने वाला इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन जिसमें की रिंग में उपस्थित hydrogen का virt Tel Haben प्रतिस्थापन होता है और इस अभिकरिया को हम कई बार जान चुके है हम जानते हैं कि जो बेंजिन रिंग होती है उसमें इltryट्राण रागी प्रतिस्थापन अभिकरिया होती है जिसमें की रिंग में उपस्तेट willen रागी समु हो जैसे कि नाइट्रोनियम आयन, NO2+, या फिर क्लोरो के द्वारा या फिर सलफोनिल समो के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। उदारन के लिए यदि हम यहाँ पर बेंजोईक एसेड लेते हैं और हम जानते हैं कि यह जो बेंजोईक एसेड होता है उसमें जो कार्बाग्जलिक समो होए वो निस्करी कारी समो है क्योंकि यह समों बेंजेन रिंग से इलेक्टरान को अपनी तरफ खीशता है और इस सलब यह हुआ कि बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ जो कारबोगζलिक समूbas होता है वह निसकेकारी समूः तो है ही साहते साहते यह मेटानरदेशी समूम भी होता है और इस तरह से जब हम रहरा है ढारीचे कराएंगहो points। प्लैस और चुकि यह इस पर पॉजिटिव चार्ज है और जो बेंजिन रिंग है उसके मेटा पॉजिशन पर नियुकर प्रिस्थापित हो जाता है और इस तरह से हमें मेटा नाइट्रो बेंजोईक एसिड उतपात के तौर पर प्राप्त होता है इसी तरह से हम इसकी क्रिया जब ब्रॉमीन से कराते हैं ब्रॉमिनेशन करेंगे और जब हम बेंजोईक एसिट का ब्रॉमिनेशन करेंगे और यहां पर हम FVBR3 की उपस्तती में यह भी कराते हैं तो यहां पर भी जो ब्रॉमीन है वह इसका विगटन होगा और प्लस एलेक्ट्रोफायल तयार होगा यह प्लस एलेक्ट्रोफायल बेंजिन रिंग के मैंटा पोजिशन पर जाकर जो कर्फ क्रिबकठी समु है उसके अगेंस मैंटा पोजिशन पर पर प्रतिस्थापित हो जाएगा और इस invokeτα, ब्रोमो बेंजोईक एसिट प्राप्त होगा तो इस तरह से यहां पर हम देखें कि जो बेंजियन रिंग है उनमें भी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सक्रीशन हो जाते हैं लेकिन यहां पर भी हम एक बात बता देना चाहेंगे कि जो कार्बॉग्जलिक अमल होते हैं उनके जो बे फ्रिडर क्रफ्ट अभीकरिया करते हैं तब हम समय जो लूइस एसिट उद्प्रेरक होता हूं वो लेते हैं Lewis Acid Aluminum Trichloride और उसकी उपस्तती में हम जब Alkyl Chloride या Acil Chloride के साथ इनकी अभिक्रिया कराते हैं तो चुक्छे यहाँ पर जो कार्बॉक्सलिक अमल होते हैं उनमें कार्बॉक्सलिक सम्मून में Electron Density अधिक होती है और इसकी वज़े से जो यहाँ पर उत्प्रेरक है Lewis Aluminum Trichloride उसे Electron की आवश्यक्ता होती है तो इसलिए यह जो Lewis Acid है वो जाकर कार्बॉक्सलिक अमलों के साथ चुड़ जाता है और साल्ट का निर्मान कर लेता है जिसकी वज़े से यहाँ पर बेंजन रिंग में Friddle Croft Substitution नहीं हो पाते हैं तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो वलय में प्रतिस्थापन हो रहा है रिंग में Substitution है वहाँ पर Bromination हो सकता है यानि कि Halogenation हो सकता है लेकिन यहाँ पर Friddle Croft Substitution नहीं होती है तो यह है कार्बॉक्सिलिक अमलों की बिन बिन रासाइनिक अभिक्रियाएं अब इसके बाद हम जानते हैं कार्बॉक्सिलिक अमलों के उप्योग अईसे कंपाउंट हैं जिनका दैनिक जीवन में तो उप्योग है ही साथ ही साथ यह और दोगिक महत्यक के भी हैं तो कि यह बहुत सारे और दोगियों के इंडरस्टी के यह आधार यौगिक आधार कंपाउंट होते हैं कि अधिग कि हम कुछ कंपाउंट्स का उधारण लेते हैं सबसे पहले देखते हैं बेथैनोऑ के सूत्र आप जानते हैं हैज मेतनूइक एशिट का बहुत सारे उध्योगों में जैसे की रबर उध्योग में या डाइज रंग उध्योग में या फिर चम्डए में या फिर एलक्ट्रो प्लैटिंग में इनका उप्योंग किया जाता है इसी तरह से यहां पर हम ले एथेनौइक एसिड का फूड इंडस्ट्री में काफी महत्व है हम जानते हैं भिनभिन प्रकार के जो आचार मुरब्वे या सौस का हम निर्मान करते हैं उनमें खटा पन लाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है इन सभी पदार्थों में तथा और भी भिनभिन प्रकार की खाद्य सामग्रियों में यह सिर्के के तौर पर उप्योग में लाए जाते हैं इसी तरह से हमने यहाँ पर एडिपिक एसिड जिसका जो सूत्र होता है वो है हेक्जेन डाई ओइक एसड इस कंपाउंड का उप्योग बहुलक के निर्माण हैं में खास्तर आ durum यह नालोन शिक्स सिक्स के निर्मान में इसका एक कच्चे प्दार्थ के रूप में इसका उपयोग किया जाता है साथ यहां पेंग जूर एसे बंजोयक एसे जिच ते भ्हन भ्हन और सोडियम बेंजोएट सोडियम बेंजोएट एक बहुत ही अच्छा परिरक्षक है ऐसे बहुत से खादिपदार खासकर जो लंबे समय तक उप्योग किये जाते हैं जैसे कि अचार मुरब्बे या सौस जिन्हें लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए इनमें प्रिजर कार्बॉग्जलिक अमल होते हैं वो साबुन इंडस्ट्री या हम कहें जो परिमार्जक इंडस्ट्री है उसका आधार है क्योंकि हम जानते हैं जो साबुन होते हैं वो लंबी श्रिंखला वाले कार्बॉग्जलिक अमलों के सोडियम या पोटेशियम साल्ट होते हैं इसी कि 17 कार्बन वाले यह कार्बोग्स लिक अमलों का उप्योग किया जाता है इसी तरह से यदि हम यहां पर अपमार्जक का उदारन ले तो हम ले सकते हैं